नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे निबंध लेखन। निबंध का विषय है मेरा प्रिय लेखक मुंशी प्रेमचंद। यानी कि आपको मेरे प्रिय लेखक प्रेमचंद के ऊपर निबंध लिखना है। इससे संबंधित प्रश्न मध्य प्रदेश की बोर्ड व लोकल परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। प्रेमचंद जी का वास्तविक नाम धनपत राय था। कुछ लोग इनको नवाब राय के नाम से भी जानते थे। तो हम जमाते हैं सबसे पहले निबंध की रूपरेखा। तो रूपरेखा का पहला बिंदु है भूमिका, अर्थात प्रस्तावना। दूसरा बिंदु है कलम का सिपाही। तीसरा बिंदु है जीवन और चौथा बिंदु है उपसंहार। तो निबंध की विषय वस्तु लिखने से पहले हम देखते हैं कुछ पंक्तियाँ। जिनका जन्म हुआ लम्ही में, जिनका जन्म हुआ लम्ही में उपन्यास सम्राट कहाए। रंगभूमि गोदान गबन निर्मला रचे साहित्य सजाए। दो बैलों की कथा लाटरी ईदगाह शतरंज खिलाड़ी। शेक्सपियर से तुलना होती प्रेमचंद जन जन को भाए। ठीक है ना? ये हिंदी साहित्य के महान लेखक हैं दोस्तों। तो सबसे पहले हम देखते हैं भूमिका। हिंदी साहित्य के इतिहास में अनेक साहित्यकार हुए हैं। उन साहित्यकारों में प्रेमचंद का नाम स्वर्ण अक्षरों में अंकित है, यानी कि स्वर्ण अक्षरों से अंकित है। इनकी तुलना अंग्रेज़ी साहित्य के सर्वश्रेष्ठ लेखक शेक्सपियर से की जाती है। प्रेमचंद केवल इस देश में ही नहीं, बल्कि विदेशों में भी प्रसिद्ध हैं। दूसरा बिंदु है कलम का सिपाही। इनको कलम का सिपाही कहा जाता है दोस्तों। समाज में फैली कुरीतियाँ, भेदभाव, अव्यवस्थाओं आदि विषयों को इन्होंने अपनी कलम द्वारा जन जन तक पहुँचाया और समाज में जागरूकता पैदा की, इसलिए इन्हें कलम का सिपाही भी कहा जाता है। इनके द्वारा लिखी गई सैकड़ों कहानियाँ, उपन्यास आम आदमी की कहानी कहते हैं। ये साधारण जनता से इस तरह जुड़े थे कि उनके जीवन की एक एक घटना व परिस्थिति को इन्होंने इस तरह से प्रस्तुत किया है कि वे सभी पुस्तक पढ़ते समय पाठक की आँखों के समक्ष सजीव हो उठते हैं। यानी कि जो उनके कहानियों के, उपन्यासों के जो पात्र हैं, जब हम उनकी कहानियों को पढ़ते तो ये पात्र हमारे सामने चलते फिरते, हँसते गाते नाचते हुए दिखाई देते हैं दोस्तों। ठीक है ना? इनके द्वारा रचित है उपन्यास जिसका नाम है गोदान, जिसको किसानों का महाकाव्य भी कहा जाता है। ये इनकी अक्षय कृति भी है दोस्तों। अब हम देखते हैं जीवन। प्रेमचंद का जन्म उत्तर प्रदेश के बनारस के निकट, यानी कि काशी के निकट लमही नामक गाँव में 31 जुलाई 1880 को हुआ था। इनके पिता डाक खाने में साधारण पद पर कार्य करते थे। पिता की मृत्यु के बाद छोटी उम्र में ही परिवार के पालन पोषण की ज़िम्मेदारी इनके ऊपर आ गई। कठिनाइयों का सामना करते हुए इन्होंने स्नातक अर्थात बीए की परीक्षा पास करके प्राइमरी स्कूल में अध्यापक की नौकरी प्राप्त कर ली। इनका विवाह छोटी उम्र में हो गया था। प्रेमचंद ने सबसे पहले उर्दू में नवाब राय के नाम से लिखना आरंभ किया। इन्होंने उर्दू में सबसे पहली रचना लिखी थी सोजे वतन, जो नवाब राय के नाम से, यानी कि इनके मूल नाम से ही छपी थी। परंतु जब अंग्रेज़ों ने उस कृति को देखा, पढ़ा तो उसको जला दिया गया और उनके छापे खाने को भी तोड़ दिया गया। क्यों? क्योंकि सोजे वतन में क्या था, अंग्रेज़ों की निंदा की गई थी। प्रेमचंद जी ने अंग्रेज़ों की निंदा की थी। फिर उन्होंने लिखना बंद कर दिया था, ठीक है ना। फिर इनके मित्र ने इनको एक उपाय बताया कि नवाब राय के नाम से और धनपत राय के नाम से तुम्हें पूरा जग जानता है, पूरे अंग्रेज़ जानते हैं, तो इसलिए तुम अपना नाम प्रेमचंद रख लो और प्रेमचंद के नाम से रचना लिखो, ठीक है ना। तो इन्होंने प्रेमचंद के नाम से सबसे पहली रचना लिखी थी बड़े घर की बेटी। और जब ये बड़े घर की बेटी छपी तो अंग्रेज़ों को भी पता नहीं चला कि प्रेमचंद कौन है, प्रेमचंद कौन है। तो इन्होंने अपने मूल नाम के साथ कौन सी रचना लिखी थी, सोजे वतन, और नाम बदलकर प्रेमचंद के नाम से इन्होंने लिखी थी बड़े घर की बेटी। 1920 में ये गांधी जी के विचारों से इतना प्रभावित हुए कि इन्होंने अपनी नौकरी छोड़ दी और सरस्वती प्रेस की स्थापना करके हंस नामक पत्रिका निकाली। नौकरी छोड़ने के पश्चात ये संपूर्ण रूप से साहित्य रचना में जुट गए। आठ आठ अक्टूबर 1936 को तपेदिक अर्थात टीबी से ग्रस्त होने व धन के अभाव में ढंग से इलाज न करवा पाने के कारण इनका स्वर्गवास हो गया। ऐसा कहते हैं मृत्यु के बाद विश्वविख्यात हुए ये। मृत्यु में तो उनको चार कंधे भी मिलना बड़ी मुश्किल बात हो गई थी।
उपसंहार, आज भी इनके द्वारा लिखा गया साहित्य प्रेरणा प्रदान करता है। साधारण मनुष्य की आशाओं, समस्याओं, समाज में फैली विषमताओं आदि पर जितना प्रेमचंद ने लिखा, उतना किसी अन्य लेखक ने नहीं लिखा। इनके द्वारा लिखी गई कहानियां मानसरोवर नामक ग्रंथ में संकलित है। इन्होंने 300 से अधिक कहानियां लिखी हैं जो तितर बितर बिखरी हुई थी, तो उनको मानसरोवर नामक किताब में लिखा गया है। गबन, गोदान, सेवा सदन, रंगभूमि, निर्मला आदि इनके द्वारा लिखे गए उपन्यास हैं। प्रेमचंद का नाम सदैव हिंदी साहित्य के इतिहास में आदर व सम्मान के साथ लिया जाता रहेगा तथा हमें सदा प्रेरणा देता रहेगा। धन्यवाद दोस्तों।